अप्डेट दे रहा था कल से ही कि सुनवाई होगी और एक उम्मीद यही मैं अपना व्यक्तिक उम्मीद बोला था मैंने आपसे और जो मैंने बोला है कल आपको वहीं आज आप लोगों को देखने को मिल गया है जी हाँ सुनवाई पूरी हो चुकी आज की लगनुखंट है कोई कुछ नहीं कर सकता इस बर्ती का तो बहुत बड़ी अपडेट है और आप लोगों को चेरे पे स्माइल जरूर देखने को मिलेगे क्यों क्यों कि ऐसी तारीक मिली है जिस दिन बहुत बड़ा धमाका होने वाला है वो तारीक क्या है इस अपडेट में जानेंगे तो maximum share कर दीजेगा चली वीडियो शुरू करते हैं तो तुरेंत यहां पर अपडेट आप यहां पर आप लोगों को देखने को मिल सकता है कि next date जो है आपको 23 मई मिली है और 23 मई आपको पता है final result आएगा आपके लोग सबाद चुनाव का उस दिन counting रहेगा उसी दिन आपकी तक सबसे बड़ी बात है कि 23 तक स्टे रहेगा यानि कि अब इस भरती में कोई भी कार आगे नहीं बढ़ेगा तो इसमें सीधर मतलब है कि कोई भी कार आगे नहीं होगा तो यह मैं आप लोगों को पहले ही सपर्ष कर रहा था कि सरकार जो लोग बोल रहे थे आप निरगत की गई है और इस दिन लोग सभाश चुनाओं के बाद ही सरकार आप लोगों को देखने को मिलागी तो इस परष्ट चीजा है कि 23 तारीक तक कोई भी कार नियोंुका दूसरा बहुत मजबूती से आप लिगों को देखना को मिलेंगी और आप लोगों का कोट अपडेट और कोट की PDF के साथ और्डर कोभी के साथ आप लोगों को हम मिलेंगे शाम को स्टे ट्यून आन राइट विकेशनल गट प्लेश वाल थेंकिसुमाज